Welcome to StudyIQ. My name is Amit Varidikilor. Sir आज तो पीपीटी ब्लैंक है, आज हम पढ़ेंगे क्या? Well, today we will study about Tipraland and Greater Tipraland. ये दोनों की दोनों अलग चीज हैं। हमारे जो दे, हमारा जो राज्य है नॉर्थ ईस्ट का Tripura, वहां पर जो पॉलिटिकल पार्टी है, एक पॉलिटिकल पार्टी डिमांड करती है tipraland की कि एक अलग से राज्य बनाया जाए tipraland. उसके बाद एक पॉलिटिकल पार्टी डिमांड करती है greater tipraland की, अलग से और एक और राज्य बनाया जाए greater tipraland का। Tripura राज्य में पॉलिटिक्स किस प्रकार से काम करते हैं उसके बारे में देखते हैं, पूरा का पूरा मुद्दा समझते हैं कि वहां पर किस प्रकार से इलेक्शंस होते हैं, किस प्रकार से ऑटोनोमस काउंसिल जो डिस्ट्रिक्ट ऑटोनोमस काउंसिल्स होते हैं उनके इलेक्शंस कैसे होते हैं, and what is exactly the demand of the Greater Tipraland जो कि अभी रिसेंटली न्यूज में है और क्यों है। चलिए स्टार्ट करने से पहले वहां पर जो जो प्लेयर्स हैं, पॉलिटिकल प्लेयर्स हैं, उनके बारे में अंडरस्टैंड करते हैं। ठीक है, देखिए जो Tripura राज्य है, आइए मैं पहले सिंपल चीजें बता देता हूं। सबसे पहले टिपरा, हमने सुना नाम tipraland, tipraland, टिपरा कौन होता है? टिपराज और त्रिपुरी, बेसिकली टिपरा एक त्रिपुरी का ही दूसरा नाम है। वो इंडिजीनियस लोग हैं जो कि Tripura में रहते हैं। They are inhabitants of the Twipra और Tripura, दोनों की दोनों सेम चीजें हैं। ठीक है, अलग अलग नाम, लोकलाइज्ड लैंग्वेज में उसे त्रिपुरा कह देते हैं, हम उसे इंडियनाइज्ड इंग्लिश एंग्लिसाइज्ड वर्जन में उसे Tripura कहा जाता है, जो कि नॉर्थ ईस्ट इंडिया में रहते हैं और कुछ कुछ लोग बांग्लादेश में भी हैं। The Tripuri people through the Manikya dynasty ruled the kingdom of Tripura for many years, और उसके बाद फाइनली 15 अक्टूबर 1949 को Tripura as an independent state हमारे साथ भारत के राज्य के साथ जुड़ गया। Tripura people mainly speak dialect of Kokborok. ध्यान रखिए, बड़ा सिंपल सा आर्ट एंड कल्चर का एक बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है। Tripura में कौन सी लैंग्वेज बोली जाती है? कोकबोरोक, वहां की ऑफिशियल लैंग्वेज है कोकबोरोक। कौन बोलते हैं? जो टिपरा लोग होते हैं, जो त्रिपुरी लोग होते हैं, जो वहां के इंडिजीनियस लोग हैं। टिपरा हमें समझ में आ गया। चलिए अब देखते हैं उसके बाद वहां पर इस समय चीफ मिनिस्टर कौन है? Current chief minister of Tripura ये हैं बिप्लब देब। ठीक है, इन्होंने Tripura का इलेक्शन कैंपेन लड़ा था और लेफ्ट जो कि सीपीआई होता है, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया, उनकी सरकार थी वहां पर Tripura में 25 साल तक, उनको डिफीट किया था with his ally Indigenous People Front of Tripura out of possible 60 seat in the Tripura. तो विधानसभा के जो चुनाव थे वो बीजेपी, क्योंकि ये बीजेपी के लीडर हैं, प्लस इनके साथ जो इनके अलाय हैं उनका नाम है Indigenous People Front of Tripura, Indigenous People Front of Tripura IPFT, इन दोनों ने मिलकर वहां पर राज्य की सरकार बना ली। ठीक है, राज्य की सरकार बना ली, ये हमारे चीफ मिनिस्टर हो गए, एक हो गया। अब यहां पर हम यहां पे इसको अंडरस्टैंड करते हैं। ठीक है, This is BJP plus IPFT indigenous people front of Tripura. इन्होंने विधानसभा पे राज्य की जो सरकार है वो बनाई हुई है। इसके अलावा त्रिपुरा के अंदर होते हैं tribal autonomous district council. Bharat के संविधान में जो हमारा शेड्यूल सिक्स है वो ट्राइबल्स के कुछ एरियाज के राइट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए वहां पर परमिशन देता है ट्राइबल ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल बनाने के लिए, ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल बनाने के लिए, ठीक है। नॉर्थ ईस्ट स्टेट में शेड्यूल सिक्स के अंदर ऐसी दस ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल है। होता क्या है कि बाकी तो पूरा का पूरा राज्य जो नॉर्मल संविधान है, जैसे, जैसे जो भी आपके हरियाणा, पंजाब, जैसे वहां पर इलेक्शंस होते हैं एमएलए के, विधानसभा बनता है, चीफ मिनिस्टर चुना जाता है, वो उस प्रकार से चुने जाते हैं और वो उसी प्रकार से कानून चलता है। यहाँ पर कुछ माइनॉरिटी और ट्राइबल राइट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए एक स्पेशल प्रावधान दिया गया है कि जो ट्राइबल एरियाज हैं उनकी जो गवर्नेंस है वो ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के तहत की जा सकती है। ऑटोनोमस मतलब कि ये मोर और लेस ऑटोनोमस होती है, जो ये बॉडीज होती हैं दे आर कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज, जिनमें इनको थोड़े से एक्स्ट्रा पावर्स दी जाती हैं। जैसे कि त्रिपुरा का जो ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल है ये खुद एक कोर्ट बना सकता है, खुद एक कोर्ट बना सकता है, और अगर दोनों के दोनों अक्यूज्ड और विक्टिम अगर दोनों के दोनों ट्राइबल हो तो उस कोर्ट, वो कोर्ट डिसीजन भी दे सकता है, और एटलीस्ट एक लिमिट होती है कि पांच साल से नीचे नीचे की अगर सजा है तो वो सजा भी दे सकता है। तो इस प्रकार के कुछ फाइनेंशियल, एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेटिव और ट्राइबल्स के लिए खुद के कानून बनाने के लिए ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल होती है। त्रिपुरा में अड़सठ प्रतिशत area Tripura tribal area autonomous district council के तहत आती है, which administers the Tipra dominated areas of the state of Tripura of India. समझे? अब बात को ये समझने की कोशिश कीजिए कि जो त्रिपुरा है, त्रिपुरा है इसमें एक इलेक्शन होता है चीफ मिनिस्टर वाला, ठीक है, जो कि एमएलए वाला विधानसभा का इलेक्शन है, वो इलेक्शन जीती है बीजेपी प्लस आईपीएफटी, ठीक है, यानी बीजेपी के चीफ मिनिस्टर इस समय त्रिपुरा में है। इसके अलावा एक Tripura tribal autonomous district councils के भी इलेक्शंस होते हैं। Tripura tribal autonomous district council Tripura का अड़सठ प्रतिशत एरिया में इलेक्शन करवाता है। अभी रिसेंटली ये इलेक्शन हुए हैं Tripura tribal autonomous district council के, जो कि जीते हैं तिपरा मोटा और INPT indigenous nationalist party of Tripura ने। इस बात को डिफरेंस को समझने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। पहले जब इलेक्शंस हुए थे, एमएलए वाले इलेक्शन जो हुए थे दो साल पहले, उसमें तिपरा मोथा और आईएनपीटी नहीं थे, तो वो election BJP I I plus IPFT, Congress और सीपीएम के द्वारा लड़े गए थे, जिसमें बीजेपी प्लस आईपीएफटी साठ में से चौवालीस सीटें लाए थे, तो वो प्रेसिडेंट बन गए। अब जब Tripura autonomous district council, tribal autonomous district council के इलेक्शन हुए, तो इन चारों पार्टीज ने इलेक्शन लड़े, ठीक है, जो एमएलए की जो सीटें हैं, जो विधानसभा की सीटें हैं, वो हैं 60। उसमें बीजेपी की मेजोरिटी आई थी चवालीस साठ, चवालीस सीटें जीत के अपने अलाइज के साथ। ठीक है, जो Tripura tribal autonomous district council है, इसकी सीटें होती हैं 30। ठीक है, इसमें मेजोरिटी आई है Tipra Motha, INPT, indigenous nationalist party of Tripura की 18 सीटें जीती हैं। बीजेपी और आईपीएफटी, जो ये जो रूलिंग पार्टी है, इन्होंने भी ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के वोट, अ, लड़े थे, इनकी सीटें आई हैं 9। उसके बाद कुछ इंडिपेंडेंट की आई है, कांग्रेस की साफ सेटा हो गई और लेफ्ट जो था उसका कुछ भी लेफ्ट नहीं रहा है। ठीक है, अंडरस्टैंड किया आप थोड़ा सा। Sixth schedule of the Constitution of India allows for the formation of autonomous administrative division which have been given autonomy within their respective states. इस प्रकार से टोटल 10 ऑटोनोमस काउंसिल्स हैं असम में, मेघालय, मिजोरम और त्रिपुरा में मिला के। असम, मेघालय, मिजोरम और त्रिपुरा। ठीक है, अगर आई, आई आ जाता तो आपका एक्रोनिम बन जाता अमित के नाम से, मेरे नाम से ही बन जाता, बट ए एम एम टी। ठीक है, ये चार जो स्टेट्स हैं, यहां पर जो ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल है वो शेड्यूल 6 के अंदर आती है। और जगह पर भी हैं कुछ ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल, जैसे कि लद्दाख के अंदर, लद्दाख के अंदर दो, अ, ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल्स हैं, लेकिन वो शेड्यूल 6 के अंदर नहीं आते हैं। शेड्यूल 6 और शेड्यूल 5 के दोनों के तहत कुछ स्पेसिफिक एरियाज हैं जहां पर कुछ ऑटोनोमस पावर्स दी जाती है वहां की गवर्निंग बॉडीज को, लोकल गवर्निंग बॉडीज को, शेड्यूल 5 और शेड्यूल 6 में। फर्क सिर्फ इतना है कि शेड्यूल 6 में सिर्फ 4 स्टेट इंक्लूडेड हैं। कौन कौन सी? आसाम, मेघालय, मिजोरम और त्रिपुरा। और शेड्यूल 6 के अंदर जो ये 4 स्टेट्स हैं, इन टोटल 4 स्टेट्सों में 10 ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल्स बनती हैं। ये बात ध्यान रखना। बाकी जगह पर जहां पर भी ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल है इन चारों स्टेटों के अलावा, वो दूसरे किसी और शेड्यूल के द्वारा बनाई जाती है। शेड्यूल 6 में सिर्फ ये 4 इंक्लूडेड है। ये बात इसको ध्यान रखिए, पॉलिटी का सिंपल सा क्वेश्चन का। अभी जो रिसेंट इलेक्शन हुए Tripura tribal autonomous district council के टीटीएडीसी, वहां पर एक पार्टी जीती है जिसका नाम है तिपरा मोथा, जिनके लीडर हैं ये। ठीक है, A ragtag alliance of tribal political party forged 2 months ago at the initiative of Pradyot Kishore Manikya Debbarma. ये है प्रद्योत किशोर। इन्होंने अब जो ट्राइबल ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल है उनके इलेक्शंस जीते हैं। Of the erstwhile royal family have swept the polls covering nearly 70%. मतलब ये जो त्रिपुरा, क्योंकि जो, अ, ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल है कवर 68%, मतलब ये 70% ऑफ जो त्रिपुरा के एरिया है वो कवर करती है। BJP was a distant second, Congress drew blank, results decimated whatever was left of the left. ठीक है, with the result of 2021 ADC, जो कि अभी भी 6 अप्रैल को ही हुए हैं, तिपरा मोथा ये वाली party has emerged as the majority with its ally the indigenous nationalist party of Tripura. ये बात अब आपको समझ में आ जाएगी कि वहां पर त्रिपुरा में किस प्रकार से पॉलिटिकल पार्टीज एग्जिस्ट करती हैं। तो ये रूलिंग पार्टी है बीजेपी प्लस ईएफटी। अभी इलेक्शंस हुए हैं Tripura tribal autonomous district councils के, जिसको जीता है तिपरा मोथा और उसके ally indigenous nationalist party of Tripura ने। ठीक है, ये दोनों नाम सेम है, I N P T, I, I P F T, तो कंफ्यूज ना हो, ध्यान से रखिए। ये जीत गए।
टीटीएडीसी वाले, ये इन्हीं की रूलिंग पार्टी है, ये रूल इस समय जो जनरल विधानसभा वाला है। लेकिन याद रखिए कि टीटीएडीसी 70% अप्रॉक्सीमेटली 70% ऑफ द Tripura को एरिया को वो कवर करता है, एंड मोर और लेस जो ट्राइबल पॉलिटिक्स है वो उनके ऊपर ही चलते हैं। चलिए अब पहले एक बार देख लीजिए कि Tripura tribal autonomous district council होता क्या है। ये बेसिकली 1982 में बनाया गया था। It enjoyed a set of protective constitutional safeguards for people from 19 tribal communities that include the statutory protection of tribal lands. One third of the state population lives here and large majority of them depends on the slash and burn cultivation and the traditional livelihood for the sustenance. ये सिंपल है, ये हम पहले भी बता चुके हैं, ठीक है। तो जो, अ, एरिया है, ये जो ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल था 82 में बनाया गया था, ठीक है। उस समय लेफ्ट की गवर्नमेंट हुआ करती थी, उसको कुछ स्टैट्यूटरी राइट्स दे दिए जाते हैं उन एरिया में, और ये गवर्निंग बॉडी मोर और लेस ऑटोनोमस फंक्शन करती है, ठीक है। टिपरा लैंड, अब आते हैं इस टिपरा लैंड के ऊपर, ठीक है। ग्रेटर टिपरा लैंड और टिपरा लैंड जो कि हमें बात करनी थी। वैसे बहुत सिंपल सी बात बताएं, अगर आपको मैं इजी बता दूं तो ये देखिए, ये जो पार्टी है आईपीएफटी, जो कि रूलिंग पार्टी है विधानसभा की, एलआई है, ठीक है, बीजेपी रूलिंग पार्टी है, ये डिमांड करती है टिपरा लैंड का कि एक सेपरेट स्टेट होना चाहिए त्रिपुरीज के लिए, जो कि होगा टिपरा लैंड। दिस न्यू अलायंस जो कि अभी अभी 2 महीने पहले बनाया गया था ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के इलेक्शंस के लिए, ये डिमांड करते हैं ग्रेटर टिपरा लैंड का, ठीक है। तो इसका मतलब जो ये प्रद्योत किशोर हैं, इन्होंने जो अभी नई, अ, अ, पार्टी बनाई है वो डिमांड कर रही है ग्रेटर टिपरा लैंड का। उससे पहले जो रूलिंग पार्टी थी वो टिपरा लैंड की डिमांड करते थे। चलिए अब देखते हैं, Tipraland is basically the name of this. इसमें यहाँ पे जो ग्रीन वाला एरिया है इसको हटा दीजिए और जो बाकी का जितना भी एरिया बचा इस पूरे के पूरे एरिया को मिला के एक लैंड बनानी है, एक राज्य बनाना है, सेपरेट राज्य, सेपरेट स्टेट बनाना है, जिसका नाम है टिपरा लैंड, ठीक है। They demand the Tripura tribal area autonomous district council and some surrounding areas to be made into a separate state from Tripura, ठीक है। तो जो भी ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल जिस भी एरिया को गवर्न करती है और थोड़ा बहुत इधर उधर थोड़ा एक आधा और एरिया लगा के एक सेपरेट स्टेट बना दीजिए टिपरा लैंड, ऐसी डिमांड है टिपरा लैंड के जो सपोर्टर्स है। टिपरा लैंड को आईपीएफटी सपोर्ट करती है, जो कि इस समय रूलिंग पार्टी में अलायंस में, ठीक है। प्रद्योत की जो ये नई पार्टी है Tipra Motha, contested the polls over the demand of greater Tipraland. इन्होंने डिमांड किया ग्रेटर टिपरा लैंड का। It is a proposed administrative authority governing Tripuri tribal areas in Tripura. तो जो टिपरा लैंड का एरिया है वो तो है ही है, साथ में आसाम, मिजोरम और कुछ बांग्लादेश के पार्ट्स भी इसके अंदर इंक्लूडेड है। बस इतना फर्क है टिपरा लैंड और ग्रेटर टिपरा लैंड में। Greater Tipraland is essentially an extension beyond the ruling IPFT's demand of Tipraland. तो आईपीएफटी जो कि रूलिंग पार्टी है बीजेपी के साथ अलायंस में, उसका डिमांड था tipraland का, उसका ही एक बेसिक एक्सटेंशन है कि बेसिकली थोड़ा सा और है। असम, मिजोरम में भी अगर कुछ पार्ट्स है जहां पर त्रिपुरी लोग रह रहे हैं तो उनको भी इंक्लूड करके बना लिया जाए। The new demand seeks to include every tribal person living in indigenous areas or villages outside TTADC also. मतलब कि ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के बाहर भी जो ट्राइबल लोग हैं उनको भी इंक्लूड करना पर्पस है under the proposed model including in areas outside the state, और स्टेट या कंट्री के बाहर भी हो तो भी वो इंक्लूड होना चाहिए, ठीक है। प्रद्योत जो है, प्रद्योत किशोर जिसकी अभी अभी हमने फोटो देखी, जो कि ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के इलेक्शंस जीते हैं, उनका कहना है कि जो वो इलेक्शंस जीते हैं it is a vindication of his stand on the Citizenship Amendment Act. वो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट को अपोज करते हैं, ठीक है। सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट बीजेपी में, बीजेपी गवर्नमेंट ने नेशनल पार्लियामेंट के द्वारा पास किया था। प्रद्योत किशोर जो ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के इलेक्शन जीते हैं वो कहते हैं हम इसीलिए जीते हैं क्योंकि हम, हम ये विंडिकेशन है इस बात का, क्योंकि वी आर अपोजिंग इट। पहले वो कांग्रेस में हुआ करते थे, परंतु उन्होंने कांग्रेस को छोड़ दिया था। उनका कहना है कि जो Tripura की डेमोग्राफी है has been shaped by the decades of migration, और प्रद्योत अपोज करते हैं सीएए को which allows migrants of certain groups to seek Indian citizenship. Indeed वो कहते हैं कि Tripura का भी एक नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन बनाना चाहिए, यानी कि एक, एक रजिस्टर बनाओ जिसमें जो Tripura के इंडिजीनियस लोग हैं उन्हीं का नाम हो जो पहले से ही Tripura में है। तो जो माइग्रेंट्स आ रहे हैं और सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के तहत जो सिटीजनशिप लेंगे उससे Tripura की डेमोग्राफी बदल जाएगी। इस चीज के वो अपोज में है। उन्होंने बेसिकली सुप्रीम कोर्ट में जाके ये बेसिकली इसके ऊपर केस भी किया हुआ है। Greater Tipraland which is claimed to serve the interest of the tribals, even non tribals, Tripuri tribals staying outside Tripura, even those outside India in Bandarban, Chittagong, Khagrachari and other border adjacent of Bangladesh. तो उनका कहना है कि हमारी जो डिमांड है greater tipraland की इसीलिए है कि वो ट्राइबल्स, सारे त्रिपुरी ट्राइबल्स, सारे नॉन ट्राइबल्स का और जो बाहर भी हैं उनका भी बेसिकली उनके फायदे में उनका सपोर्ट करेंगे। तिपरा इस समय has emerged as the single largest tribal party, ये हमने अभी भी देखा, टिपरा मोथा। The Royal Scion has announced a mega merger and alliance with major, इन्होंने ये पुराने वाली बात है कि जब ये इलेक्शन से पहले बनाए हुए थे तो ये तिपरा दो महीने पहले ही बनाई गई है, ठीक है, प्लस आईएनपीटी, आईएनएफटी और बीजेपी याद रखेंगे साथ में, और ये बेसिकली ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल जीत गई, ठीक है। Pradyot new demand for the Greater Tipraland is major state forward from the IPFT's statehood demand. तो जो रूलिंग पार्टी है आईपीएफटी, उनकी थी स्टेटहुड की डिमांड tipraland की, अब उसके आगे एक एक्सटेंशन आ गया है greater tipraland का।
However it is in line of his ethnic agitations. इनकी एक पहले जो प्रद्योत किशोर जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, इनका एक स्लोगन हुआ करता था, पुइलिया जाति उलो पार्टी, पहले जाति फिर पार्टी, मतलब कि पहले कम्युनिटी है और उसके बाद पार्टी होनी चाहिए। The slogan he raised to unite people from both tribal and non tribal behind the ethnic identity in 2019। He had clarified that anyone staying in Tripura is a member of Tripura or Tiprasa and that includes both tribals and non-tribals. Congress से रिजाइन करने के बाद इन्होंने एक और नया स्लोगन दिया, पुइलिया जाति उलोबो जाति, पहले भी जाति और बाद में भी जाति, मतलब कि community first and community at the end as well, appealing people to come together against the Citizenship Amendment Act, cutting across political lines. He has moved two petitions with the Supreme Court seeking to implement NRC revision in Tripura and against the implementation of CAA. ठीक है, तो CAA को हटाओ और NRC जो Tripura के इंडिजीनियस लोग हैं उनका एक रजिस्टर बनाया जाए। ये इस प्रकार से Greater Tipraland बना है। अब जो ये रिजल्ट है, they are a jolt to IPFT। क्यों? आप सोच के देखिए, IPFT जो कि रूलिंग पार्टी है इस समय, वो डिमांड कर रही है tipraland की, ठीक है। इनके एक अपोजिंग पार्टी आती है प्रद्योत किशोर की, टिपरा मोह, है, ये नई पार्टी बनाते हैं और Greater Tipraland की डिमांड करते हैं एंड विंस द मेजोरिटी। तो इसका मतलब IPFT को तो खत-, खतरा होगा। क्यों? Because they used to believe कि they are the sole stakeholders of the tribal issues. IPFT agenda of Tipraland और a separate state of tribals have taken a back seat behind Pradyot's Greater Tipraland demand. Pradyot enjoyed, enjoys a connect with people, इसमें कोई शक की बात नहीं है, तभी वो जीते भी हैं। अ, परंतु सवाल यह है कि his demand of Greater Tipraland while advocating community inclusion is ethnic at its core and could possibly lead to a resurgence of ethnic politics, क्योंकि अब सारी की सारी पॉलिटिक पार्टी एथनिक डिमांड्स को या एथनिक आइडेंटिटी के ऊपर फोकस करना शुरू कर देंगे। This is what the Tipraland issue and the Greater Tipraland और इस समय पॉलिटिक्स ऑफ, हाँ, क्या कहते हैं इसके, Tripura के एग्जिस्ट करते हैं, right. So just to summarise it, Tripura में दो प्रकार के इलेक्शन होते हैं। एक तो होते हैं स्टेट वाले इलेक्शंस जो कि आप जनरली समझते हैं जो आपकी स्टेट में होते हैं, उसके साथ साथ एक एक्स्ट्रा होता है ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल का, ठीक है, ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल का इलेक्शन। स्टेट वाला जीता हुआ है बीजेपी ने, ठीक है। एडीसी जो ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट का काउंसिल हुआ है वो एक नई पार्टी ने जीता है जिसका नाम है टिपरा। बीजेपी के साथ जो अलाय थे, यहां पे देखिए, बीजेपी के साथ जो अलाय थे IPFT, इनकी डिमांड थी tipraland की, क्योंकि ये जो ट्राइबल्स हैं उनके स्टेक होल्डर्स थे, उनके जो विचार है उनको आगे रखते हैं, उनके रिप्रेजेंटेटिव हैं। इनकी थी tipraland की। हावेवर अब टिपरा मोथा और आईएनपीटी मिलकर एक greater tipraland की डिमांड करते हैं जब ये ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल को जीत जाते हैं। कांग्रेस और सीपीएम इस समय दोनों की जो दोनों की पार्टी है has not been playing a major role in the Tripura politics. दोनों की दोनों के पास कोई सीटें नहीं है, ना जीत रहे हैं कहीं पर, ना ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल में, ना स्टेट इलेक्शंस में। So they are not the stakeholders at least at this present moment. ठीक है, in case you need the PDF of this class, how will you find it? Precisely this is the Telegram channel जो आप ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर पीडीएफ और नोटिफिकेशंस मिल सकते हैं। Also we do voice chats on our Telegram channels, जहां पर आप मुझसे डायरेक्टली कनेक्ट कर सकते हैं, इश्यूज जो, जो Current Affairs के हैं उनको डिस्कस कर सकते हैं, उनके बारे में बात कर सकते हैं, सवाल कर सकते हैं। You can also hit me on the social media. Exactly, yes, the YouTube comments, precisely, because that's my favourite part of the day. I know you will, right? Have a nice day. Bye.